इन्फ्लुएंसर होने का मतलब ये कतई नहीं है कि आप जो चाहेंगे वो दे, वो देश का प्रधानमंत्री वो करेगा।
हम्म।
कि प्रधानमंत्री मोदी अगर 2014 में देश के प्रधानमंत्री बने थे तो उस समय वो अपने दम पर बने थे और ये बात आप बड़े लंबे समय में उसका कोई नुकसान नहीं कर सकते और इस तरह से आपको अपने ही स्थिति को और खराब कर रहे हैं।
सर, मोदी पिछले दस साल से नहीं, ऐसा तप करके आए। वो एक सामान्य bjp कार्यकर्ता थे, उन्होंने कभी किसी पार्षद का चुनाव नहीं लड़ा। वो 2002 में एकाएक गुजरात भेजे जाते हैं, देश के सम, सबसे संपन्न राज्य में, और वहां सीधे वो चीफ मिनिस्टर बना दिए जाते हैं। और उन झंझावतों में फंसते हैं, गुजरात में एक दंगा होता है और तब से उन्हें दो धारी तलवार पर चलना पड़ता है। पूरा लुटियन दलालों का गैंग आज तक भारत इतिहास में किसी भी चीफ मिनिस्टर के खिलाफ पूरा केंद्र सरकार की पूरी एजेंसी और पूरा लुटियन दलाल नहीं लगे होंगे। उसके बाद 12 साल वहां सरकार चलाने के बाद राज्य में 10 साल से मोदी केंद्र की सरकार चला रहे हैं, मतलब 22 साल से ज्यादा उन्हें मुखिया के रूप में, राज्य के मुखिया और देश के मुखिया के रूप में काम करने का अनुभव है। आमतौर पे मोदी विरोधी भी मानते हैं कि मोदी का विकल्प नहीं है, लेकिन एकाएक ये चला है कि इतनी इतना सब कुछ हम क्या बदला ये बाद में आएंगे, इतना सब कुछ के बाद भी सबसे इंटरेस्टिंग ये दिख रहा है कि मोदी के पक्ष में नैरेटिव बनाने के भ्रम पाले लोगों को लगने लगा है कि उन्होंने मोदी को बनाया है। कई सारे लोगों को देख रहे हैं कि उनका लगता है कि पिछले दस साल में उन्होंने ऐसा खेल किया, उसमें ज्यादातर वो है जिनने नाक वाक रंग करके सब कुछ चेहरा पोत करके तेरह में एकाएक अपना सब कुछ बदला और राष्ट्रवाद का रंग चढ़ा करके कूद गए। अब उसमें से ज्यादातर को लग रहा है कि हमने मोदी बनाया। अब उन्हें लग रहा है उनका एजेंडा नहीं सधा, वो सिस्टम में सेट नहीं हो पाए, कोई और सेट हो गया। उन्हें लग रहा है कि उनका एजेंडा मोदी नहीं चला पा रहे हैं, तो अब कह रहे हैं कि इस मोदी को जाना होगा। उन्हें लग रहा है कि हम ही लाए और हम ही इसे विदा कर देंगे। और चूंकि वो नैरेटिव बनाने वाले लोग हैं, उसका असर आम आदमी पर पड़ता है। ये कितना खतरनाक खेल है कि इस मोदी को जाना होगा। राक्षसी लोग तो समझ में आता है कि उन्हें लगता है कि वो सत्ता उन्हें जल्द से जल्द मिल जाए, लेकिन ये वो वर्ग जो चेहरा पोत करके राष्ट्रवाद का आवरण ओढ़े हुए है, जो, जो भ्रम पाले हुए है, कि उसी ने मोदी को बनाया है, जो तप करके आया है उस मोदी को, ऐसे जैसे वो मुलायम सिंह यादव को भ्रम मान ले कि अखिलेश यादव को उसने बनाया है, लालू को जैसे तेजस्वी को उसने बनाया है, इस मोदी को बनाने का भ्रम पालने वाले वो कह रहे हैं कि इस मोदी को अब जाना होगा।
मनीष जी, बहुत बढ़िया आपने ये विषय आज लिया है। और ये पहले तो दर्शक ये समझ ले कि ये बात बिल्कुल सही है कि इन्फ्लुएंसर जो होते हैं उनको, उनसे लोग प्रभावित होते हैं, कई लाख, दो लाख, दस लाख लोग उनसे जुड़े होते हैं और वो जो बोलते हैं वो आदमी उन्हीं को सुनता है, उन्हीं की बात पर विश्वास करता है और वो उसका नाजायज फायदा उठा रहे हैं। इन्फ्लुएंसर होने का मतलब ये कतई नहीं है कि आप जो चाहेंगे वो दे, वो देश का प्रधानमंत्री वो करेगा।
हम्म।
ये ये जिस दिन आपको गलतफहमी हो गई उसी दिन आपका काम खत्म। मैं बड़ी गंभीर बात कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री मोदी अगर 2014 में देश के प्रधानमंत्री बने थे तो उस समय वो अपने दम पर बने थे। और ये बात हम आप तो छोड़ दीजिए, वो पार्टी के जो पदाधिकारी जो खुद प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे थे वो भी स्वीकार रहे थे कि किसी कोई स्थिति बची नहीं थी और ये पूरी तरह से तय हो चुका था कि प्रधानमंत्री मोदी को ही बनना है। तो वो आदमी जो अर्श से फर्श पे, फर्श से अर्श पे पहुंचा है और कहाँ से कहाँ पहुंचा, उनकी बड़ी लंबी कहानी है, उसको क्या दोहराना। और उस आदमी को आप अगर ये सोचते हैं कि वो प्रधानमंत्री पद कुर्सी पर बैठने के बाद क्या गलत है क्या सही है ये उसे ये हमसे पूछ के या हमारे हिसाब से तय करेगा, तो हम अपने आप में बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं और इस गलतफहमी में हम चाहे जितनी रहें उससे हम अपना ही नुकसान करेंगे, उसका नुकसान आप कतई नहीं कर पाएंगे। ये बिल्कुल स्पष्ट समझ लें। तात्कालिक रूप से आपको लगता होगा कि हाँ हम, हमने कोई चोट चोट पहुंचा दी या हमने कोई नुकसान कर दिया, आप बड़े लंबे समय में उसका कोई नुकसान नहीं कर सकते और इस तरह से आपको अपने ही स्थिति को और खराब कर रहे हैं। मनीष जी, ये, ये, जो लोग ये काम कर रहे हैं, जैसे एक तो आपके एकम दलालम थे, वो एकम दलालम ही खत्म हो गया, वो एकम दलालम ही खत्म हो गया, वो टूट गया, छोड़ के भाग गया, जो अध्यक्ष था वो अपना भाग गए। अब वो एकम दलालम का क्या होगा, भगवान ही मालिक है उसका, फिलहाल वो तो देखेंगे। तो ये आपके सामने एक ताजा नमूना है क्योंकि उसका उसकी चर्चा लोग अक्सर आके पूछ लेते थे कमेंट में, इसलिए मैं उसका उदाहरण आपको दे रहा हूं। और उस दूसरे कि आपको मोदी मोदी देखिए एक प्रतीक है जो विरोध कर रहे हैं, जिनको देश का विरोध करना है, हिंदुत्व का विरोध करना है, सनातन का विरोध करना है, उनका भी वो प्रतीक है। narendra modi प्रतीक है उनका, जो नरे जो सनातन विरोध का या हिंदू का विरोध या देश का विरोध करते हैं, उन, वो वो एक तरह से मोदी को ही टारगेट करके अपना पूरा धंधा चलाते हैं। और वैसे ही आप जब आप विरोध करते हैं तो कहीं ना कहीं घुमा फिरा के तो आप भी उसी काम में लग जाते हैं कि आपका भी विरोध करने का वही है। और उस पर जो आप आके सफाई देते हो कि ये नहीं है कि मोदी के बाद कौन, अरे मोदी के बाद कौन, ये बहुत बड़ा सवाल है, तुम्हारे पास कोई जवाब है इसका? और आप जब कहते हैं योगी आदित्यनाथ, तो योगी आदित्यनाथ आज की तारीख में narendra modi के मोदी के विकल्प नहीं है।
बिल्कुल। और कई ऐसे लोग हैं तो ये इन सबको ये भी भ्रम है कि इनने बनाया है इन्हें और इसीलिए अब यही उतार सकते हैं।
नहीं नहीं, ये ये गलत फहमी तो मनीष जी अपने आप दूर हो जाएगी। वो एक बार चलो खुलकर विरोधी कर लो, इसमें कोई फ़र्क नहीं है। कायदे से तुम लोग कर ही रहे थे तो वो, वो कोई बहुत ज़्यादा इनको महत्व देने की ज़रूरत नहीं है। आप एक, एक लक्ष्य में कर रहे हो तो उसी में करते रहो, वो ज़्यादा बेहतर होगा। और अगर विरोध ही करना तो फिर खुलकर विरोध करो, ये का, काल नेमी वाला काम या मारीच वाला काम करने की ज़रूरत नहीं है।
आपको सर क्यों लगता है कि विरोध कितना खतरनाक है? मोदी को पस्त करने के लिए विदेशी एजेंसियाँ भी लगी हुई है।
हाँ।
सोनिया गांधी तो पूरे एजेंडे में है कि जातिगत द्रोह हो जाए इस देश में, इस देश को जातियों में तोड़ दिया जाए। इसीलिए देखिए कि अब योगी के बाद हेमंता, हेमंता के बाद मोहन यादव, कतार लगी है और लग रहा है कि बिना सनातन को एक हुई, मतलब उन सबको लगता है कि वो 20% तो हमारे कब्जे में है, बस जातियों में हम तोड़ दें भारत को, एक बार जातिगत द्रोह हो जाए। और हम सबने बिहार में देखा है, नब्बे के दशक ने बिहार में झेला है वो जातिगत संघर्ष को, उसमें कोई तुष्टिकरण का वोट कोई का डर नहीं था। हिंदुओं में आपस में जातियों का एक दूसरे के खिलाफ ऐसा था, उसमें कोई ऐसा नहीं था कि छोटा पैजामा, बिहारी जो बाहर भागे हैं वो इसलिए नहीं भागे कि छोटा पैजामा के डर से भागे, जातियों के बीच आपस में एक दूसरे के नरसंहार का जो नशा था, सत्ता का संरक्षण जो खुद जातियों का था, वही दौर ला करके सनातनियों को बांट करके भारत में एक जातीय युद्ध, जो बिहार में जातीय युद्ध था, वो फिर से पूरे देश में लाने की साजिश है।
हाँ
मोदी उसे रोक पाएँगे क्या?
मैं हाँ मनीष जी, जो आपने कहा कि वो जो विदेशी शक्तियों की बात की और वो वो उनका फंडिंग वाला काम है, जो इनके आड़ा पाड़ा की बात है, तो ये यहाँ पर भी इसी तरह से ऐसा नहीं है, ये ये अभियान बहुत पहले से चल रहा है। और आ, मैं बताऊँ 2015 में मेरी बात हुई थी, मैंने एक बार आपसे पहले भी ज़िक्र किया था वो इंदर से, और उसने बताया था कि वो जो तीन आदमी थे उनमें जो तीसरा आदमी था वो आ, narendra modi जिस समय घोषित किए गए वो जाके जाके जला आया, लाल कृष्ण आडवाणी का पुतला जलाया लाल कृष्ण आडवाणी के बंगले के सामने। मैंने कहा ये इससे क्या मूर्खता कि ये क्यों गया था? तो उसने कहा कि तब उसने बताया मुझसे खुल के कि भैया वो जो है आ, उसको यहाँ किसी ने पूछा नहीं और वहाँ उसको पचास हज़ार रुपए महीना उस समय देती थी ये congress. तो मैं इसीलिए अभी नाम नहीं बोल रहा हूँ कि फिर वो लंबी चौड़ी बात हो जाएगी। तो कहे पचास हज़ार रुपये महीना उसको मिलता था और वो उसको जैसा आदेश होता वो उस तरह से करता, और ये करना उसको हिंदुत्व के आवरण ओढ़ के है, हिंदुत्व का हिंदुत्व का ज़्यादा बड़ा झंडा बरदार बन के करना है, वो काम वो करता है। तो उसका कोई फ़िलहाल वैचारिक कोई विचलन नहीं हुआ है, वैचारिक रूप से वो आज भी है, लेकिन उसको घर भी चलाना है अपना। तो इस तरह से लोगों को इस्तेमाल करके वो लेते हैं। मैं अभी जो आ, मैं कहना चाह रहा हूँ, मैं इशारे में बात कर रहा हूँ कि उसमें दो तीन लोग ऐसे हैं मनीष जी जो उसको ये गैंग संभाले हुए है कि उनका मैं बड़ा सम्मान करता हूँ, बहुत बेहतरीन लोग हैं कि वो भी कभी कभी विरोध करते हैं, लेकिन उनका विरोध जो होता है वो तात, तात्कालिक होता है, जो मुद्दे पे होता है। उसके बाद वो दूसरे दिन में बिल्कुल वो फिर उनका मूड दूसरा होता है। ये जिस तबके की आप बात कर रहे हो, ये है कि मोदी हटाओ, तो ये इसी बात पे ही लगे हुए हैं, पिछले कई महीनों से जुटे हुए हैं। हम ही लोग किसी दिन मोदी गुस्सा होते हैं पूरा बात करते हैं, लेकिन दूसरे दिन हमारा मुद्दा कुछ और होता है।
हम्म।
उस दिन हमारा मुद्दा वो कल वाला मुद्दा नहीं होता, कल वाला मुद्दा जो तात्कालिक होता है उस पर अपना क्रोध व्यक्त कर देते हैं, लेकिन दूसरे दिन आप फिर अपने सही ट्रैक पे होते हैं। ये जो जिस जिनकी आप बात कर रहे हो, ये मनीष जी ज्यादा खतरनाक लोग हैं और ये मैं ये मेरा अपना मानना है कि ये प्लांटेड लोग हैं और इनकी पुरानी प्रीवियस हिस्ट्री वो वो पूरी इसकी गवाह है और वो बाकायदे Twitter पे सब जगह उपलब्ध है कि जो कुछ लोगों ने जब इनसे ज्यादा तिल मिलाए तो निकाल के इनका पूरा इतिहास बताया है, तो वो वो अपने आप में बता देती है कि ये तेरह और चौदह के बाद ये लोग पलटे हैं, कैसे आए यहाँ पे, इन्होंने अपना रंग बदला, कैसे अपना इन्होंने पैसा ऐसा कमाया जो भी है।
हम्म।
और उसके अलावा जो है ये अब जो मोदी विरोध पे जब इनको लगा कि 2024 में भी ये सफल नहीं हो पाए तो अब ये खुलकर विरोध करने पे आ गए हैं। लेकिन आवरण ये राष्ट्रवाद और हिंदुत्व का है और इनके पास कोई जवाब है मनीष जी? मेरा तो अब दूसरा सवाल है कि narendra modi को किस लिए तुमने चुना था इस देश के लिए, ये बताएं। हालांकि 2013-14 में तो मेरा मानना है कि ये थे ही नहीं, ये सब तो वही कुरान और कम्युनिस्ट इसी चक्कर में उलझे हुए थे, इनका तो कोई लेना देना ही नहीं था narendra modi से जब तक वो तय नहीं होगा या 2014 में प्रधानमंत्री नहीं बने, कि तुमने किस लिए चुना था narendra modi? इनके पास ये कोई जवाब है? जो काम पिछले 10 साल के अंदर हुए हैं इस देश के अंदर, वो मेरे ख्याल से वो वो कुछ ऐसे काम है, मैं और कम से कम मैं 10 काम तो ऐसे गिना ही सकता हूं जो 70 साल में कभी नहीं हुए। सड़सठ साल बाद वो आए थे, उन्नीस सौ दो हजार चौदह में जब आए तो सड़सठ साल हो चुके थे और सड़सठ साल तक देश ने उन कामों के बारे में होना तो छोड़ दीजिए, उन कामों के बारे में सोचा नहीं था, सोचा नहीं था, होना तो बड़ी दूर की बात है कि कुछ ऐसा भी हो सकता है। और उसमें एक तो मैं गिनाए देता हूं, सबसे पहला नाम जो है मनीष जी, कि वो जनधन खाता अभी उसकी दस, दस साल उसके पूरे हुए हैं, उन्होंने सबसे पहला काम वही किया था और तिरपन करोड़ खाते खुले थे। या और याद करिए, अगर आप जिन लोगों को राजनीति में थोड़ी रुचि है, वो 2014 का narendra modi का या भाजपा का आप जो घोषणा पत्र उठाइए, उसमें जनधन खातों की बात नहीं थी।
कि ऐसा कोई कार्यक्रम नरेंद्र मोदी करने जा रहे हैं तो वो आउट ऑफ वे जाके बात की थी, आउट ऑफ द बॉक्स जिसे कहना चाहिए कि वो उन्होंने जो पहला का अपना कार्यक्रम किया था वो जनधन खातों का था। और उस समय मैं भी चौंका था कि इसका फायदा क्या होगा, आप किसी आदमी का खाता खुलवा दो, उसके खाने का ठिकाना नहीं तो कैसे होगा, उसका काम चलेगा और वो क्या करेगा? तो और कोई आदमी क्यों खुलवाएगा खाता? तो अगर आपको मनीष जी ध्यान हो कि जब ये खाता खोला जा रहा था उस समय नरेंद्र मोदी ने एक लालच भी दिया था खोलने खुलवाने के लिए कि आपको इसमें पांच हजार रुपए का ओवरड्राफ्ट मिलेगा, ओडी, आप आपके आपके खाते में एक भी पैसा ना हो, आप पांच हजार रुपए निकाल सकते हो। तो मैंने कहा ये तो और सत्यानाश कर देंगे, ये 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 यहाँ पे तो अब हर आदमी खुलवा लेगा कि पांच हजार रुपए लो, उसके बाद बैंक पड़ा है खाता, कौन उसकी पूछेगा। लेकिन मैं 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 नरेंद्र मोदी के इन इन दलालों को मैं बता दूं कि मैं नरेंद्र मोदी का भक्त जो हूँ वो 2014 में नहीं बना हूँ, मैं बहुत पहले से उनको देख रहा हूँ। और आज बोले दे रहा हूँ, कुछ लोगों को संभव ताजुब होगा कि 2007 मैंने मनीष जी एक स्टोरी की थी इशरत जहां पे, और उस समय इशरत जहां पे पूरा देश जो है नाच कूद रहा था, और उस समय मैंने बिल्कुल एंटी स्टोरी की थी और बताया था कि इशरत जहां आतंकी थी। और वो स्टोरी मेरे एक मित्र है, उनकी किताब में वो छपी थी। तो उसके बाद क्योंकि किताब उनकी थी, भोपाल से छपती थी, और उनके पास ये जो आज की तारीख में मेरे ख्याल से अब भी वही देखते हैं प्रधानमंत्री मोदी का ये सोशल MEDIA, हीरेन जोशी नाम है उनका, और उनका फोन उस समय वो, वो मुख्यमंत्री के रूप में तब देखते थे। और 2007 मुझे अच्छे से याद है, 2007 में उनका फोन वो संपादक जी के पास आया और वो पूरी स्टोरी उन्होंने मंगवाई थी अपने पास 2007 में। तो मैं तब से नरेंद्र मोदी को देख रहा हूँ, तो मैं आज का लौंडा लिहाड़ा नहीं हूँ कि 2014 में हवा चली और आप उसको देखने सुनने लगे। और उस हिसाब से जो बात कर रहा हूँ तो वो एक दूसरा खेल था और उसको आप यहाँ पर इन्होंने मनीष जी उसको तमाशा बना दिया।